कि नमस्कार बहुत स्वागत है आपका इविध्या लाइब चानल नंबर 9 और NCERT YouTube Official पर और आपके साथ मैं याशुगान थी और आज का जो हमारा विशे है जिसपे हम क्लास लेंगे समझेंगे कुछ बाते करेंगे वो है Mathematics और क्लास 9 का ये जो टॉपिक है वो है Heron's Formula और इसे आपको विस्तार से बताने और समझाने के लिए जो खास महमान जो विशे विशे शग्ये हमारे साथ जुड़ी है आईए आपका भी उन से पर्चे करवा देते हैं हमारे साथ है Senior PGT Mathematics Campion School भोपाल से बीना मैम हमाय साथ जुड़ी है Ms. Beena Prakash Ma'am good afternoon and very warm welcome to you in the session Good afternoon to you and to all my learners तो मैम से हम इस फॉर्मूले के बारे में समझेंगे लिकिन उसे पहले एक खास बात अगर आप सभी के पास हमारे नमबर नूट है तो बहुत अच्छी बात है अगर नहीं नूट है तो लगातार स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं आप उन नमबर्स को सेफ करिए, नो डाउन करिए और करिए हमसे संपर्क इसके अलावा अगर आप कोई भी और प्रतिकरिया साजा करना चाहते हैं कोई बात, कोई फीडबैक हमें देना चाहते हैं हमारे किसी भी कारक्रम से जुड़ी हुई तो आप हमें हमारे इमेल के पते पर जिसके आईडी लगाता स्क्रीन पर दी जा रही है आप उसके माथ्यम से भी कर सकते हैं हमसे संपर्क तो बढ़ते हैं आगे जोकि क्लास नाइन्थ है और सब्जेक्ट है माथमाटिक्स तो पेपर और पें तो हाथ में बनता ही है फॉर्मूला समझने के लिए नाम, ओवर चुई हो थाइंक यू नाथिसस रहा i. नाथिस की स्टक्र cię Chem buoy टेमित्रिक्टने के लिए सिर्प नाम है जुट कर नाम ही हिरांस फॉर्मूला है यह दिए चाप्लिक्टय के ब का मतलब ये है कि सिर्फ हमें क्पुटेशन बें फोकस करना है क्पुटेशन में 추가できछले भी करना से disrupt प्राइस से, मुल्किकेशन, डिविशन, ये सब अपने को, स्क्वेर रोट, क्योट, ये सारा चीजे अभी अपने को प्राइस में करना है, साथि, we can do things faster, ठीक है? To start here, इनास पांट आचली, बेस्ट पांट वाद, इस तो फांट ए एल्या और ट्राइंगलर रीजन. तो इसली हम क्या आचलेगे? तो हमें इस formula के लिए what is required, we require one side that can be taken as a base और उसके साथ उसका altitude, altitude means उसका opposite vertex इतना how far is from that side तो यह length होना चाहिए, this is represented as H और इसका बेस लेड़ेत है now in case जहाँ triangle के बेस के अलाबा दोनों size दिया है, height नहीं दिया है instead इसके जगर आपको तीनों size का measure है, ती size का measure है then we make use of this formula that is known as Hiramu's formula, ठीक है? and the formula is बड़े अच्छे चे सुनीं बच्छो, this is the direct formula, इसमें कोई change नहीं राएगा आपको यह भी formula अपना है, it is under the root, cursor दिखर आपको S, S-A, that is 4 factors है under the root, one factor is S, S-A, S-B and S-C अब यह क्या चीज़ है S-A, S-B? A, B, C are the sides of the triangle, ठीक है? अब S क्या है? S is A plus B plus C according to that is semi-perimeter, इसको बहुते है semi-perimeter, हाँ A plus B plus C मतल्स, some of the sides of the triangle, उसका A था, that is known as A plus B, semi-perimeter, ठीक है? This is actually a mathematical formula, इसको computation में यूसकाते है, as I said, अच्या, why is it named so? Because it is actually named after this, this is a history hero of Alexandria, a Greek engineer under the tradition, who lived around 10 to 17, 18, इसको पुरानी पाते है, this aims, this formula is actually meant only for, that is, we have to find the area of the triangles, कब वें height or triangle नही नही नहुता, उल्ली साइज़ अच्या, ठीक है? What are the situations में मिलता है, is the situations where, we get the sides of the triangle, like अब दिंखी के question, let me discuss this question, अब इस question में क्या लिखा है? The sides of a triangle are in, the sides of a triangular field is given as 41 meter, 40 meter and 9 meter, that is, तीनो sides लिया है. Find the number of rosebeds that can be prepared in the field, if each rosebed on an average requires this much space, ठीक है? इतना space एक rosebed के लिए चाहिए, तो ये एक field है, triangular field है, जिसका side है, 41 meter, 40 meter and 9 meter, ठीक है? तो अब अपने को निकाना है कि इस field में, इस triangular field में कितने हम rosebeds बना सकते है? So the first thing, whenever you get any question based on figures, और figures का dimension दिया है, मेंशन किया हुआ है, मेंशन किया हुआ है, मेंशन किया हुआ है, मेंशन किया हुआ है, सबसे पहले बच्चों ये ध्यान रखना कि मेंशन किया हुआ है, It needs 900 square centimeter, that means 2 quantities दिया है, 2 numbers दिया है, 2 dimensions दिया है, उसमें अपने को एक चुल है, उसका unit है meter, दूसरे का unit है centimeter, सबसे पहले अपने को ये देखना है कि how to convert these units, तो बच्चों ये, I think you all can recollect, आपको recollect करना है, आपके पास ये information है, 1 meter is equal to 100 centimeters. अभी कहां use होता है, सबसे पहले हमें क्या में करना है, सबसे पहले की में करना है, कि total area कितना है, area किसका, area of the triangle. तो वो triangle, area के लिए, just how, that's the area of the triangle that we have. Now, how will you get it? What we require first? We require the perimeter of this triangle, sorry, area of the triangle. So, सबसे पहले हमें सका semi-perimeter in triangle. So, semi-perimeter in triangle, 41 plus 40 plus 9 upon 2, इसका total sum comes out to be 9, 45. The value of the semi-perimeter is 45. Now, we find the area using the formula as S minus A, S minus B. So, 1 side is 9, 1 side is 40 and 3rd side is whatever, fine. Now, this formula में use कर देते हैं, So, this formula में you have to complete. That is what I said, हमें ये computation वाला chapter है, जहां हमें बहुत सारे calculus करने हैं. So, अगर आपने calculus में गल्ती करोगे, तो आपको बहुत करणे हैं. राइक पॉम्लम हमें अमेशा, क्या है, थूरा सहां, इजी गोई मुट आपको पना, करक्लेशिन थूरा था करणा है, इसलिए अप्टिम यहां से करना है, तो लेट में टेक अप्रिस्ट, इस 45, 45-9, 45-40, 45-41, ना, 45-9 का वाल्यू है, 36, 45-40 का वाल्यू है, 5, 45-40 का वाल्यू है, 5, 45-41 is 4, अब यह स्ट्वेर रूट है, बच्छों, याद करके देखो, when you have anything under the roof, what does that you look, कि एक ही जैसन नम्बर, ट्वाइस है कि नहीं, अब उसमें देखने के सबसे पहले थे, कि मैंने बच्छराइज किया, 45-45 is factored as 9 and 5, इन 36 का factorization, 6 and 6, then 5, 4 अर्यू है, तो आपको एक जैसन नम्बर, दो बार दिख रहे है किया, जैसे यह 6 and 6 बार दिख रहे है, so I have taken this, it comes out, it is 6, एक है, जैसे 5 and 5 दो बार है, 9 is already a perfect square, किसी का square है, किसका square है, 3 का, and 4 is also square of some number, that is 2, तो यह सब multiply करके answer आपता है, 180 square meters, तो हमारे पास जो रिड़ रिड़ है, उसका area कितना है, 180 square meters है, और हमको क्या निकालना है, कि हम कितने rosebecks, निकालना है, इस इस अप्लिकेशन, इसके आगे दिया है, एक पाट दिया है, that is not just area, उसके आगे में इस information है, कि उसमें अगर एक rosebecks बनाया, जिसका area 900 square centimeter है, तो ऐसे कितने इक bits बना सकते है, उस region के अदर कितने बना सकते हैं, तो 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 तोल area upon the area of each rosebecks, अब तोल area क्या निका आपना, 180 square meter, अब दिखिए, this is what I said, 1 meter square meter, मतलब 1 meter is 100 centimeter, तो अपने पास कितने, square meter, square का मतलब क्या है, दो quantities है पने पास, तो load and that is, it is, we have to date up, तो वो है यह आपने लिखा, मैंने इसको convert किसमें कर लिया है, इसको numerator को मैंने convert कर लिया, square centimeter, denominator is already in square centimeter. So this is a very important thing, कि जो भी calculation कर रहे है, उसके सारे के units से होना चाहेगी, अलगर units में यही करें के कपी भी, एक को convert करना है, कौन सा easy है, convert करना वो देखना, कौन सा easy है, बढ़े को छोटा करना easy है, छोटे को बढ़े करने में पर divide करना मता है, division घंडेशा avoid करेंगी, अब इसके calculation में देखिए आपनो, calculation will be equal clear है, इसमें we have, यह zeros cancel हो जाते हैं 100 से, दो बचा क्या है 9, 9 cancel हो जाता है, 18 से 2, so what is left 2, means यह 20 है, and उसके साथ 2 zeros, कितने होने लिए 2,000, तो आप कितने इस तरह के rose beds बना सकते हैं, 2,000 rose beds बना सकते हैं, अब इस question में एक चीज और भ्यान दे, जैसे मैंने कहा बचूं, कि यह computation based question है, computation based question में आपको एक चीज का भ्यान रखना है, कि जो भी numbers हमारे पास रहते है questions में, वो random numbers मही रहता है, NCRT textbook के कोई भी questions में random numbers मही है, आपको लग रहा हो गए कि यह 3, कोई भी random numbers, it is not, यह हम triangle के बारे में delete कर रहे हैं, और यह size specific size, measurement से हैं, तो इसमे कुछन को चिपा होगा, try to identify what is in it. जैसे इसमे 940 and 41. तो बच्चो, आप नोगो धानोना चाहिए, कि 940 and 41, they are the size of a right tangled triangle. Why is it right tangled triangle? Why is it right tangled triangle? Because, यह pythogran triplet है. How will you verify it? मैं pythogran triplet का मतलब क्या है? We have two sides a and b, and that's the third side. Pythogran triplet says that, square of two sides, a square plus b square, should give us the third square. अब आप square करके add करने से अच्छा, you take up this result, that is, आप result हमेशा थोड़ा से अलग करिके से use करिये. c square minus b square. इसका advantage क्या होगा? कि we can use it in the form of a formula, that is, c square में, that is, square नहीं करना चर्णा चर्णा है. We can use it, use an identity here, and I am using this number, 41 को सिंगे लिकर. 41 square, that is 41 minus 40, and the next number is 41 plus 40. 41 minus 40 is 1, and 41 plus 40 is 81. 81 किसका square है? तो a is, this implies a is 9, third side में क्या है, हमने 2 sides उसके 41 and 40, so we are getting third side as 9, that means, यह जो triangle है, actually, it's a right-angle triangle. तो आपको कभी भी इस triangle कर, ऐसे dimensional triangle देखीगे, तो question यहां पी इस union form दा है, तो आपको यह union form में apply करना पड़ेगा, otherwise, हम directly इसका area निकाल सकते है, as half, base, base अब कौन से ने इक altitude चेहिए, as I said, altitude मतलब perpendicular, perpendicular मिल्स, opposite vertex से उस side के पर perpendicular, तो आपको clearly, यहां पर देखे रहां, बच्छा, 2 sides एक उससे perpendicular है, इसका मतलब, एक side को आप base लेगा, बूसरा side, automatically, जो है, वो उसका altitude रोगा, that's a perpendicular, तो अब यह 9, multiplied by 40, अगर लेंगे, तो isn't it an area coming up to be 180, 180, 180 same angle, so how fast we can get the calculation, यह चीज़े आपनों को याज़ने, करना पहे है, आपको करते करते, आपनों को समझने आचाएगा, ठीक है, so that's one question, next question is again, a question based on, the size of the, it's mentioned, पट इसकी application, that is, इस तरे के question को, हम कहां यूस काया है, उन्होने यूस काया है, जैसे, एक triangular wall, of flyover, has been used for advertisement, एक है, the size of the walls are, this, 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 यह किन साइस तर, तो तीन साइस तर, लेंट दिया हुगा है, the advertisements, yield and earning of Rs. 5000, per square meter, per year, a company hired the wall for, 3 months, how much rent, did it pay, that means, एक region, then उन्होने किया, flyover के नीचे, जो region है, that is triangular region, ठीकित, एक textbook का question है, यह question उन्होने बोला है, कि अगर इस region को, उन्होने कुछ advertisement के लिए use किया है, जिसका rental rate यह है, क्या है इसका rental rate? 5000, per square meter, per year, एक साल में आपको, एक square meter करी देना है 5000, तो आपको कितना, क्या-क्या निकालना है, और एक साल का है यह पूरा है, एक साल का एक स्वेर में आपको, तो यह एक स्वेर में तो नहीं लग रहा है, यह तो नहीं लग रहा है, यह तो पुरा area निकालना पड़ेगा, तो, you have to find the area of the triangle, again, by making use of a hyoron's form, hyoron's form लाइपन ले पहले तो आप सा, a semi-perimeter निकालने s, लिखहें, 122 ले, we have the semi-perimeter as 132, and then we move to the area. Now, area लेखें, this is the calculation that we have, 132s, s-a, s-b, s-c, एकिए? रहीं लेखें, you can put the राइ, उसे यह लेखें, 132-182 is 10, 132 minus 120 is 12 and 132 minus 22 is 110 अब इसमें से भी आप instead of breaking it into smaller fractions आप थोड़ा सा ध्यां से just keep some time for these numbers आप को clearly good factors दिखेंगे good factors बंद ये चो 11 दिखरा है it is 110 10 actually is 11 multiplied by 10 तो look for another 11 in this numbers 11 दिखेंगे आपको देखे 152 has 11 it's 11 multiplied by 12 जैसे आपने यहां पर लिक आपको दिखरा है कि दो 12 भी दिखरा है so isn't it easy to get the perfect आप कभी ये काप अपर करना कि इसको सब को multiply करके इसको square root निकार ये काम कभी भी निकार look for a way which will help you to apply the previous knowledge आपको जो previous knowledge है उसको use करिए आप easily कर सकते 2 11 आपके है which gives us square root of it is 11 हो किया 2 12 है 3 12 हो जाइना अभी 10 है and it 10 from here because this is 11 multiplied by 10 so 2 10 आपके है so what is the number that you get 1320 so that is now the area of this region जो area है मिला है उनको अटटाइचमें करने का उसका area is 1320 and that is in square 20Sq.m. रुपीस फाईगा, ठीक है, आनि फॉर, this is three months, three months कैसा होगा, year क्या है, year has 12 months, को 12 months means divided by 12 हो जाएगा, अनि फा three months क्या हो जाएगा, this is for three months is multiplied by actually three months होना जाएगा, I'm sorry, this is divided by 12, this is divided by a year है, so this is divided by 12, this is not the calculation we have, this is 5000, this is wrong, it is 5000, एक साँ का, इवाईगा जाएगा, अनि फॉर, three months का, it is for three months, it is three, and then each, एक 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 एएगा है, this is for this much area, multiplied by 1 रेगो जाएगा, so this will be four times if it is cancelled, and four times एएगा जाएगा, as 33, so the amount that will come out is 1655, एक जाएगा, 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 this much business only, so this is how we go for, अब देखे, किते बड़े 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 नंबर से थे, I have made a mistake, इस तरह के mistakes को आपनों अवाइद करेंगे, क्योंकि ये क्या है, Cal Computation Mistakes है, कभी-कभी इसके marks बहुत है होते हैं, जो कर जाते हैं, तो ये आपनों को दिखना है, नहीं होती कहा, now this is the next question actually, ये question है कि area of the shaded region, आपको area of the shaded region लिकालना है, इस triangle में information क्या है, एक side दिया है 120, दूसरा side दिया है 120, अब ये side BC नहीं दिया है, और एक और इसके इंडर का एक triangle दिया है, 24 and 26, यहां एक information है कि this is right angle triangle, this is right angle triangle, अभी आपने देखा एक ही, इसी question को अभी आपने देखा, उपर ये number से 122, देखें, आभी 122, 20 and 22, तो just, just verify, यहां पे भी आप verify करके देखें, are they giving us a python in triplet, तो आप बढ़े को ये number, 122 minus 120 and 122 plus 120, इन दोनों का evaluation क्या है, देखें, 122 minus 120 is 2 and 122 plus 122 plus this will come out to be 242. 242 में, चेक करो, you have 2 multiplied by, 2 multiplied by 121. So, this is actually the third side, तो third side लेक सत्या कर, so we have written as A square, so this is A square, A square isn't it. So, is it A equal to, those two है, that is coming out to be 2 and 121 is square of level, so it's 11, so 22 है. That means, ये जो triangle दिया है, ये भी एक right item triangle, ठीक है? So, अगर ये direct question आता है, कि जस रेंट परता करना है, कभी कोई भी competitive exams में आपको, ये स्टरिके competitive exams में आते हैं, पर questions which is actually, the basic question mathematics जहाँ पर है, कोई भी management exam, basic जो आता है, उसमे ये type of questions आते है, इसमें आप लिनोंस formula लगाने को बदल में, आपके हैं directly apply the formula, but you should be aware, कि ये जो 3 numbers, जो ये sides of a triangle, they form a right triangle triangle, कि ये, so this is how we take up this, to, we have the information that the third side of this will be 22. So now you can always get, whether this is the part of the equation, ये जो अर्या निकारना है, area of the region is area of bigger triangle minus area of smaller triangle, so बद अर्या of the bigger triangle, we can get it through half base multiplied by height. तो बेस 22 भा, है इस 122, so we have the area of the bigger triangle in a easier way, now trying the PBC, we have no option, be going for the eros, eros from the same now, see, अब डिकिए यहां इस तरेके सिए नहीं, तरेके सिएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएए यहां इस तरेके symbol का मतलब यह है, कि यह जो 105 यह, 105 जो है, perfect square नहीं है, that is, किसी number का square नहीं है, किसी natural number का square नहीं है, तो इसको एक approximate value लिया है, that is 10.25, आपको उपर square root of any number लिकाने का एक बदर थार 8 class में बच्चे यार होगा, तो उसके से हमेंने ही निकाना है, so it is not exactly, इसलिए मेंने approximately लिकाना है, और आप ऐसे में लिख सकते हैं, it is to otis 6 approximately, आपसे में लिख सकते हैं, square root of any number, आप इस तरह से में लिख सकते हैं, आप लिखना बहुत जुरूरी है approximately, because this is not exact value, विंकि irrational number का में exact number, नहीं लिख सकते हैं, नहीं लिख सकते हैं, नहीं लिख पाते हैं, यह बच्चों आपने को बाहुता हैं, so I think, थोड़ा बाद टाइम है आपने पास? बिल्कुल भी नहीं है माम, really sorry, माफी चाहूंगी बिल्कुल भी टाइम नहीं है, और बहुत अच्छे से बच्चों को समझ में आओगा, I'm damn sure, thank you so much माम, connect on it. Thank you. तो इसी के साथ बच्चों में पूरी उमीद है कि आज जो फॉर्मूला माम ने अच्छे से बताया है, समझाया है, आप इसकी प्रेक्टिस करें, इसको no down करें और ध्यान लगाके पड़ें, All the very best for you all for your future और अभी के लिए इस सेशन में इतना ही, Namaskar.